हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी भारतीय संविधान की क्लास में। और I hope आप सभी अच्छे होंगे। ठंड भी बहुत है और आप लोग थोड़ा बहुत पढ़ाई भी कर रहे होंगे और साथ ही साथ घर पर होंगे, सेफ होंगे। तो आज मैं आपके सामने फिर एक नए टॉपिक के साथ आई हूँ, लेकिन उससे पहले जो हमने आपको पिछले टॉपिक में भारतीय संविधान की प्रस्तावना के बारे में कुछ बताया था, तो पहले आते हैं हम उसे फटाफट एक बार रिवाइज कर लेते हैं, आप लोग को फिर से याद करा देते हैं कि इससे पिछले टॉपिक में हमने आपको क्या पढ़ाया था। हमने आपको भारतीय संविधान की प्रस्तावना के बारे में बताया था, पूरी प्रस्तावना भी बताई थी कि किस प्रकार से है, उसमें किन शब्दों का इस्तेमाल किया गया है, जैसे हम भारत के लोग, भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, इस तरह की एक लैंग्वेज है उसमें, ठीक है। तो ये प्रस्तावना क्यों बनाई गई है? ताकि हम उसके अधिनियमों को ठीक तरह से समझ सके, भली भांति जांच सके, ठीक है। फिर और मैंने आपको क्या बताया था कि जो संविधान, जो प्रस्ताव जो मतलब पेश किया था पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, सन 31 दिसंबर 1946 को जवाहरलाल नेहरू ने इसका प्रारूप तैयार किया था प्रस्तावना का, ठीक है, और संविधान सभा में पेश किया था, लेकिन इसे स्वीकार उस वक्त नहीं किया गया था, इसे स्वीकार किया गया था 22 जनवरी 1947 को। एक बार फिर से सुन लीजिए कि 13 दिसंबर को 13 दिसंबर 1946 को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने इसका प्रारूप तैयार किया था प्रस्तावना का, और इसे 22 जनवरी 1947 में से स्वीकार कर लिया गया। प्रस्तावना की जो भाषा है, भाषा ऑस्ट्रेलिया से ली गई है और इसका प्रारूप जो है वो अमेरिका से लिया गया है, ठीक है। इसमें अब तक सिर्फ कुल मिलाकर एक बार संशोधन किया जा चुका है और वो संविधान संशोधन है हमारा बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 के द्वारा। इसमें केवल एक बार संशोधन किया गया है और क्या संशोधन किया गया था, इसमें तीन नए शब्द जोड़े गए थे। पहले पैराग्राफ में समाजवादी और पंथ निरपेक्ष और छठे पैराग्राफ में अखंडता शब्द जोड़ा गया था। और हमारी प्रस्तावना में तीन तरह के न्याय की बात की गई थी। कौन-कौन से न्याय है वो? सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक, सॉरी सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय की बात की गई थी। और पांच प्रकार की स्वतंत्रता की बात की गई थी, वो है विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता। और दो प्रकार की समता की बात की गई थी, जो है प्रतिष्ठा की और अवसर, प्रतिष्ठा और अवसर की समता की बात की गई थी। ये तो थी हमारे पिछले टॉपिक का थोड़ा सा रिवीजन जो हमने फटाफट कर लिया। और आज हम बढ़ते हैं हमारे नए टॉपिक की ओर, जो कि है हमारे राष्ट्रीय प्रतीक, NATIONAL SYMBOLS OF INDIA। तो आइए भारतीय प्रतीक के बारे में पढ़ते हैं, क्या-क्या है हमारे भारत के प्रतीक के बारे में जानते हैं उसके बारे में भी, ठीक है। तो सबसे पहले हमारा जो प्रतीक है वो है राष्ट्रगान। राष्ट्रगान क्या है हमारा राष्ट्रगान? हमारा राष्ट्रगान है जन गण मन। जन गण मन हमारा राष्ट्रगान है। और भारत के राष्ट्रगान की अवधि पूछी जाती है तो कितनी है? टोटल बावन सेकंड लगता है इसे गाने में। और जन गण मन भारत में पहली बार कब गाया गया था? तो ये डेट आप अच्छे से याद रखिएगा कि ये पहली बार 27 दिसंबर 1911 को राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया, ठीक है। और इसे पहली बार 26 जनवरी 1950 को अपनाया गया था। 26 जनवरी 1950 से आपको कुछ याद आया इस डेट से? इससे पहले के कई वीडियोस में मैंने आपको डेट बार बार मेंशन हुई है, कई बार आई है। क्या हुआ था 26 जनवरी 1950 को? तो 26 जनवरी 1950 को क्या हुआ था? हमारा संविधान भी लागू हुआ था। इस दिन हमारा संविधान लागू हुआ। भारत के राष्ट्रगान के रचयिता कौन है? रविन्द्रनाथ टैगोर। रविन्द्रनाथ टैगोर इसके रचयिता जी हैं। अब हम आते हैं हमारे राष्ट्रीय ध्वज की तरफ, नेशनल फ्लैग की तरफ। क्या कहता है राष्ट्रीय ध्वज? इसमें जो बैठक हुई थी इसकी, इस 22 जुलाई 1947 को आयोजित संविधान सभा की बैठक के दौरान तिरंगे को वर्तमान स्वरूप में अपनाया गया और 15 अगस्त 1947 को भारत का आधिकारिक ध्वज बन गया था। अपनाया गया था 24 जुलाई 1947 को। ये डेट बहुत पूछी जाती है, इसे याद रखिएगा कि इसे अपनाया कब गया था, तो आप बताएंगे इसे 22 जुलाई 1947 को इसे अपनाया गया था और 15 अगस्त 1947 को इसे आधिकारिक तौर पर राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे के रूप में अपना लिया गया। और इसकी लंबाई की बात करें तो इसका अनुपात कितना लंबाई का? 2.3 है। और ये कहाँ से लिया गया है? ये लिया गया है, इसका जो चिन्ह की बात करते हैं, इसका चिन्ह कहाँ से लिया गया है? चिन्ह क्या है इसका जो बीच में बना रहता है चिन्ह? अशोक स्तंभ। इसका चिन्ह याद रखिए। और इससे भी 26 जनवरी 1950 को ही अपनाया गया था। इसे भी 26 जनवरी 1950 को अपनाया गया।
अब आते हैं हम राष्ट्रगीत की तरफ। राष्ट्रगीत हमारा क्या है? वंदे मातरम। किसने लिखा है? बंकिम चंद्र चटर्जी ने लिखा है। कहाँ से लिया गया है? ये उपन्यास जो है आनंद मठ से लिया गया है। और इसे भी पहली बार कब गाया गया गया था? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अठारह सौ छियानवे के अधिवेशन में गाया गया था और 26 जनवरी 1950 को वंदे मातरम राष्ट्रगीत का इसे दर्जा मिला था। कि 26 जनवरी को हमारा जो राष्ट्रगान है उसे भी अपनाया गया और जो राष्ट्रगीत है उसे भी, और 26 जनवरी को ही हम संविधान दिवस भी मनाते हैं। हमारा जो संविधान है उस दिन लागू हुआ था। 26 जनवरी को नहीं, 26 नवंबर को हम संविधान दिवस मनाते हैं विधि दिवस के रूप में, लेकिन जो 26 जनवरी को हमारा संविधान लागू हुआ था, ठीक, गणतंत्र दिवस था ना, उस दिन हमारा लागू हुआ था। अब हम आते हैं भारत का राष्ट्रीय चिन्ह। अशोक, अभी हम चिन्ह के बारे में आपको बताया था ना, ये अशोक स्तंभ है, सारनाथ से लिया गया है। इसकी राजधानी अशोक की राजधानी थी ना सारनाथ, वहाँ से लिया गया है। और प्रतीक के नीचे क्या सत्यमेव जयते लिखा रहता है, ये कहाँ से है? मुंडक उपनिषद से, मुंडक उपनिषद से ये लिया गया है। ये हमारे राष्ट्रीय चिन्ह के बारे में है। राष्ट्रीय पक्षी के बारे में बताएं तो राष्ट्रीय पक्षी हमारा क्या है? मोर है। ये राष्ट्रीय वन्य जीव संरक्षण अधिनियम, ये मैचिंग में आता है बहुत ज्यादा, इसका सन याद रखिएगा 1972 है, बड़ा कंफ्यूजन रहता है इसमें। 1972 है राष्ट्रीय वन्य जीव संरक्षण अधिनियम। वन जीव नहीं है, वन्य जीव है ये, वन्य जीव याद रखिएगा क्योंकि वन्य जीव अलग है और वन्य जीव अलग है। राष्ट्रीय पशु क्या है हमारा? रॉयल बंगाल टाइगर, ठीक है। ये क्या है कि इसकी आबादी, इसको अभी सन बहुत पूछा था कि प्रोजेक्ट टाइगर कब चलाया गया, तो आप प्रोजेक्ट टाइगर का सन ये याद रखेंगे 1973, नाइनटी इसी को ही हम राष्ट्रीय पशु के रूप में जानते हैं, इसे राष्ट्रीय पशु घोषित कर दिया गया था। राष्ट्रीय वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 है और हमारा प्रोजेक्ट टाइगर कब हुआ था? 1973। राष्ट्रीय फूल की बात करते हैं, राष्ट्रीय फूल क्या है हमारा? कमल है। ये एक पवित्र फूल भी माना जाता है और आप जानते हैं कि इसे हम पूजा में और बाकी धार्मिक स्थलों में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। हमारे राष्ट्रीय पुष्प इसे संज्ञा दी गई है। और कमल का, कमल फूल जो है प्राचीन भारतीय संस्कृति का एक शुभ प्रतीक रहा गया है, मतलब इसे शुरुआत से ही शुभ माना गया है। तो ये हमारा राष्ट्रीय फूल जो है पुष्प अगर हम कहें तो कमल है। राष्ट्रीय नदी की बात करते हैं तो राष्ट्रीय नदी हमारी कौन सी नदी है? गंगा नदी है, जो कि भारत की सबसे पवित्र नदी मानी जाती है और ये नदी उत्तराखंड के गंगोत्री ग्लेशियर से निकल निकलती है और बंगाल की खाड़ी में जाकर मिल जाती है। कहाँ से निकलती है? उत्तराखंड के गंगोत्री ग्लेशियर से निकलती है और बंगाल की खाड़ी में जाकर मिल जाती है।
राष्ट्रीय जलीय पुष्प पशु की बात करें तो राष्ट्रीय जलीय पशु कौन है हमारी? डॉल्फिन है। ये कहाँ रहती है? गंगा नदी में ही ये पाई जाती है। भारतीय राष्ट्रीय खेल की बात करें तो हमारा भारतीय राष्ट्रीय खेल कौन सा है? हॉकी है। भारत में क्रिकेट की प्रसिद्धि के बावजूद भी हॉकी ही भारत का राष्ट्रीय खेल है। जिस समय हॉकी को राष्ट्रीय खेल घोषित किया गया था, उस समय हॉकी काफ़ी प्रसिद्ध भी थी। सन 1928 से लेके 1956 तक के समय हॉकी का स्वर्णिम युग भी कहा जाता है। ये तो थे हमारे राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह, लेकिन अभी इसमें कुछ चीज़ें बाकी हैं जो मैं आपको बताती हूँ। जैसे अभी हमने एक चीज़ रह गई है हमारी, वो है हमारी क्या? राष्ट्रीय राष्ट्रीय पंचांग के बारे में अगर हम बात करें, इसके बारे में कुछ पॉइंट्स हैं, उसे सुन लीजिए ध्यान से। राष्ट्रीय पंचांग के बारे में, राष्ट्रीय पंचांग के बारे में अगर बात करें तो ये हमारा राष्ट्रीय पंचांग किस चीज़ पर आधारित है? अगर आपसे पूछेगा तो आप बताएँगे राष्ट्रीय पंचांग जो है हमारा ये शक संवत पर आधारित है। पर आधारित है, शक संवत पर आधारित। क्वेश्चन भी पूछा जाता है। और इसके बारे में पूछा जाता है कि इसका पहला महीना कौन सा है राष्ट्रीय पंचांग पंचांग का, तो आप बताएँगे जिसका सबसे पहला हिंदी महीना है वो चैत्र है। चैत्र महीना आता है ना हिंदी महीने में, चैत्र, बैसाख, जेठ, आषाढ़, हिंदी महीने होते हैं ना वो टोटल बारह। सबसे पहला महीना कौन सा होता है? चैत्र होता है, ठीक है। और इसे कब अपनाया गया था? जो राष्ट्रीय पंचांग है इसे कब अपनाया गया था? तो आप बताएँगे कि इसे 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को अपनाया गया था। और चैत्र का पहला दिन कब होता है? अगर हम इंग्लिश महीने की बात करते हैं, जो हमारे अंग्रेजी महीने से जनवरी फरवरी जो है हमारे, ये तो अंग्रेजी महीने ना, हिंदी महीना तो हमारा ये चैत्र बैसाख, तो ये जो है किस, इसका पहला दिन अगर मार्च की बात करें तो कौन सा पहला दिन आएगा? अगर अपने अंग्रेजी महीने की बात करें तो 22 मार्च जो होता है ये हमारा, वो हमारे हिंदी महीने का पहला दिन होता है। 22 मार्च जो होता है हमारा हिंदी माह का पहला दिन है, ये हिंदी माह का प्रथम दिन है। तो राष्ट्रीय पंचांग किस पर आधारित है? शक संवत पर आधारित है, ठीक है। इसका पहला महीना कौन सा होता है? चैत्र का महीना होता है। और ये इसे कब अपनाया गया? 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को। देखिए सेम डेट को ही अपनाया गया, ठीक है, सन याद रखिएगा उन्नीस सौ सत्तावन। और जो हमारा इंग्लिश अंग्रेजी महीना होता है वो 22 मार्च होता है, जो कि हिंदी माह का प्रथम दिन होता है। और एक चीज और याद रखिएगा, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, कि हमारे राष्ट्रीय कुछ पर्व होते हैं, राष्ट्रीय पर्व होते हैं।
राष्ट्रीय पर्व कौन कौन से हैं? हमारे तीन राष्ट्रीय पर्व होते हैं ना, तीन राष्ट्रीय पर्व हैं, कौन कौन से हैं वो राष्ट्रीय पर्व? एक तो है हमारा छब्बीस जनवरी गणतंत्र दिवस, और एक है हमारा पंद्रह अगस्त इंडिपेंडेंस डे, स्वतंत्रता दिवस, और दो अक्टूबर गांधी जयंती। इन तीन तारीखों को राष्ट्रीय पर्व के रूप में मनाया जाता है। एक बार हमने जो आज पढ़ा है हम उसको फटाफट रिवाइज कर लेते हैं कि आज हमने जो पढ़ा है फटाफट क्या है कि हमारा राष्ट्रगान क्या है। हमारा राष्ट्रगान जो है जनगण मन है, जिसे हम बावन सेकंड में गाते हैं, और इसे जो है 27 दिसंबर 1911 को कलकत्ता के अधिवेशन में पहली बार गाया गया था और 26 जनवरी 1950 को अपनाया गया था, ठीक है। जिसके जो रचयिता है वो कौन है? रविन्द्रनाथ टैगोर जी हैं। अगर हम राष्ट्रीय ध्वज की बात करते हैं तो हमारा राष्ट्रीय जो ध्वज है तिरंगा, इसे जो है सबसे पहले कब अपनाया गया था? तो आप बताएँगे कि 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को इसे सबसे पहले अपनाया गया था और इसे आधिकारिक रूप से इसे राष्ट्रीय ध्वज का दर्जा कब प्रदान हुआ मिला? तो 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को जब हमारा भारत देश आज़ाद हो गया था। और इसकी लंबाई और चौड़ाई की बात करें तो दो अनुपात तीन। राष्ट्रीय गीत की बात करते हैं तो राष्ट्रीय गीत है हमारा वंदे मातरम, जो कि बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा उनके उपन्यास से आनंद मठ से लिया गया है और इसे भी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में गाया गया था, पर ये अठारह सौ छियानवे में के अधिवेशन में इसे गाया गया था और 26 जनवरी 1950 को इसे वंदे मातरम गीत का दर्जा मिला। अगर राष्ट्रीय चिन्ह की बात करते हैं तो हमारा राष्ट्रीय चिन्ह जो है वो अशोक स्तंभ है, जिसे अशोक की राजधानी सारनाथ से लिया गया है और प्रतीक चिन्ह के नीचे जो सत्यमेव जयते लिखा गया है वो कहाँ से है? वो मुंडक उपनिषद से लिया गया है। राष्ट्रीय पक्षी की बात करें तो राष्ट्रीय पक्षी मोर है और राष्ट्रीय वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के तहत इसे पूर्ण रूप से संरक्षित किया गया है। राष्ट्रीय पशु की बात करें तो बंगाल टाइगर है। बंगाल टाइगर प्रोजेक्ट कब हमारा लिया, कौन सा सन है उसका? तो उन्नीस सौ तिहत्तर है, इसे भी याद रखिए। राष्ट्रीय फूल की बात करते हैं तो राष्ट्रीय फूल कमल है, जो कि भारतीय संस्कृति का प्रतीक भी रहा है और इसे बहुत ही शुभ माना जाता है कार्यों में। और आप जानते हैं कि पिछली पुरा पौराणिक कथाओं के अनुसार भी ये एक अद्वितीय स्थान रखता है। अद्वितीय का मतलब इसके जैसा कोई दूसरा पुष्प है ही नहीं, बहुत ही सुंदर होता है ये। राष्ट्रीय नदी कौन सी है? तो गंगा नदी है हमारी। कहाँ से निकलती है? उत्तराखंड के गंगोत्री ग्लेशियर से निकलती है और बंगाल की खाड़ी में जाकर मिल जाती है और सबसे भारत की सबसे पवित्र नदी के रूप में भी इसे स्थान प्राप्त हुआ है। राष्ट्रीय जलीय पशु की बात करें तो डॉल्फिन है, जो कि गंगा नदी में ही पाई जाती है। राष्ट्रीय खेल की बात करें तो राष्ट्रीय खेल हमारा हॉकी है। राष्ट्रीय पंचांग के बारे में हमने आपको भी डिटेल में बताया है कि ये शक संवत पर आधारित है। चैत्र मास इसका जो है पहला महीना होता है हिंदी महीने के अनुसार, और इसे जो है 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को अपनाया गया था। राष्ट्रीय पर्व हमारे तीन होते हैं, छब्बीस जनवरी, पंद्रह अगस्त और दो अक्टूबर।
तो इसी के साथ ही आज की हमारी एक क्लास यहीं पर समाप्त होती है। हम आपको बहुत ही जल्द अगली वीडियो में एक और अच्छे टॉपिक के साथ मिलेंगे। देखिए अभी ये जो टॉपिक है, छोटे-छोटे टॉपिक हैं, इन्हें मैं फटाफट फिनिश कर देती हूँ, फिर इसके बाद मैं फटाफट और अच्छे टॉपिक के साथ आपके साथ आऊँगी। उसमें अनुच्छेद होंगे, आगे सारे के अनुच्छेद को डिफाइन करते हुए आपका जो लेखपाल का जो एक सिलेबस है, यूपी ट्रिपल एस सी के द्वारा लिया गया सिलेबस है, वो मैं फटाफट फिनिश करूंगी। पहले ये जो छोटे-छोटे टॉपिक है, इनसे क्वेश्चंस एक एक दो दो नंबर के आते हैं। मैं नहीं चाहती कि ये एक एक दो दो नंबर की जो छोटे से क्वेश्चंस की वजह से आपके एक या दो नंबर एग्जाम में रह जाए, तो ये टॉपिक पढ़ने भी ज़रूरी है। तो इन्हें फटाफट ख़त्म करके हम आगे बढ़ते हैं जल्दी से, और, और अच्छे अच्छे टॉपिक के साथ आती हूँ। आगे अनुच्छेद भी पढ़े हैं बहुत सारे, राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति, बहुत सारे टॉपिक हमें पढ़ने हैं। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।